हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? सो गाइस, यहाँ आज भी थोड़ा सा है लाइट का प्रॉब्लम, तो इसलिए आज यहाँ पे थोड़ा सा बैकग्राउंड साउंड रहेगा, क्योंकि मैं इस टाइम बाहर बैठा हुआ हूँ वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ लाइट भागी हुई है आज फिर से, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ बहुत तेज़ बरसात के साथ में आंधी तूफान भी आया, इस वजह से यहाँ पे लाइट भगा रखी है और इन्वर्टर वगैरह सब पहले से ही फिनिश हो चुके होते हैं गर्मी में, आपको पता ही है। तो यहाँ मैं बाहर बैठा हुआ हूँ, थोड़ा शोर बैक से आएगा जो आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा। हालांकि अगर मुझे लगेगा कि ज़्यादा शोर है तो मैं वीडियो को पॉज करता रहूँगा बीच बीच में, आप लोग फिर एडजस्ट कीजिएगा। आज के लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मैं चाह रहा था कि वीडियो ना रुके, इसलिए ये मैंने वीडियो बना रहा हूँ। यस, अगर ज़्यादा आपको लगे कि शोर ज़्यादा आ रहा है तो प्लीज़ बस आज एडजस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि हमें वीडियो बनानी है ज़रूरी, क्योंकि हम लोग अपना कदम कामयाबी की तरफ नहीं रोक सकते। हम लोग जिस तरह से बढ़ रहे हैं हमें उस तरह ही बढ़ते चले जाना पड़ेगा, क्योंकि इन छोटी छोटी बाधाओं से कम से कम मैं तो रुकने वाला नहीं हूँ और ना मैं आपको रुकने दूंगा। यस, थोड़ा साउंड प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं उस साउंड से भी तेज़ बोल करके उस साउंड को दबा दूंगा। और जस्ट ये ध्यान रख लीजिएगा कि हम लोगों को ऊपर उठना है और ऊपर उठने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं। साथ ही साथ एक समस्या एक और है आज की बुक में। ये बुक क्या है कि जब इसका मैंने PDF बनाया, सो बुक को कंपाइल करने में शायद बुक के एडिटर की तरफ से शायद कोई प्रॉब्लम रही होगी, पब्लिशर्स की तरफ से। सो बीच के कुछ सेट जो हैं वो पिनअप सही से हो रखे हैं, मतलब इतनी बुरी तरह हो रखे हैं कि उनको मैं खोल नहीं पा रहा हूँ। इसलिए 21 सेट के तुरंत बाद, 22 हमने ऐसा सुबह कराया था आपको, 22 सेट के तुरंत बाद आपको आज 26 सेट करना होगा। 23, 24, 25 सेट आपका आज यहाँ से गायब हो जाएगा। यस, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि बुक खुल ही नहीं पा रही है तो मैं कहाँ से उसका स्क्रीनशॉट ले सकता था, मुझे थोड़ी दिक्कत थी, इसलिए मैं ऐसा नहीं कर पाया। आज हम लोग सेट शुरू करेंगे, सेट नंबर 26। ये भी CGL tier 1 में ही आया हुआ है, 2018 का ये सेट है, लेकिन एग्ज़ाम ये कंडक्ट हुए थे आपके 2019 में जून में। यस, चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन? पहला क्वेश्चन ही है आपका वोकेबलरी बेस्ड। आपको बताना है एंटोनियम्स। क्या बताना आपको इसका? एंटोनियम्स। वर्ड है आपका एक्सेप्ट, ACCEPT। Accept का मतलब होता है स्वीकार करना। क्या होता है इसका मतलब? स्वीकार करना। आपको बताना है इसका एंटोनियम्स। पहला वर्ड है रिजेक्ट, यानी कि अस्वीकार करना। एक्वायर मतलब प्राप्त करना, एक्वायर का मतलब प्राप्त करना। ऑब्टेन, ऑब्टेन का मतलब भी प्राप्त करना। रिलीज का मतलब होता है मुक्त करना। तो इसका आंसर सिर्फ और सिर्फ हो जाएगा यहाँ एंटोनियम्स के तौर पे रिजेक्ट करना। क्या हो जाएगा इसका आंसर? रिजेक्ट करना। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पहले का पहला ही, यानी कि शुरुआत ही आपकी ए से हुई है। यस, A1 ही मार्क्स आएंगे आपके। Technology can be dash and people seem to be more attached to screens than ever before. Technology can be dash, technology ने हमें बना दिया डैश। कैसा? पहला ऑप्शन है हमारा जो है वो दिख नहीं रहा है साहब, मैं आपको लिख दूँ एडिक्टिव।
पहला ऑप्शन है आपका एडिक्टिव, फिर इनफैचुएटेड, नेक्स्ट है आपका इनकॉरिजेबल और उससे नेक्स्ट है आपका कॉन्टाजियस। एडिक्टिव का मतलब होता है आदी हो जाना किसी भी चीज़ का, जब आप आदी हो जाएं उसके ऊपर आप निर्भर हो जाएं उसको बोलते हैं एडिक्टिव। नेक्स्ट है आपका इन्फेचुएटेड। यस, एडिक्टिव आपका यहाँ पे आना भी चाहिए, थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूरी भी है। नेक्स्ट है आपका इनफेचुएटेड यानी कि आकर्षित। अगला है इनकोरिजेबल, इनकोरिजेबल जिसको सुधारा ना जा सके यानी कि जिसको ठीक ना किया जा सके। और अगला है आपका कॉन्टाजियस। कॉन्टाजियस बना आपका कॉन्टैक्ट से, यानी कि ऐसी बीमारियां जो कॉन्टैक्ट से फैलती हों उसे बोलते हैं कॉन्टाजियस। क्या बोलते हैं उसको? कॉन्टाजियस, जो कि आजकल चल रहा है आपका यहाँ पर कोरोना, कोरोना, कोरोना कॉन्टाजियस ही है आपकी। यस, सो इन्फेक्शस भी दोनों बीमारियां हैं, कॉन्टाजियस भी फैल रही है और इन्फेक्शस भी फैल रही है, सांस से वैसे भी फैल रही है, तो दोनों बीमारियों का नाम इसको आप दे सकते हैं कोरोना का। फिलहाल यहाँ पे technology can be dash, technology can be addictive and people seem to be more attach to screens than ever before. यहाँ पे आप इसका आंसर लगाएंगे एडिक्टिव ही, आदि हो जाना। हम लोग टेक्नोलॉजी से बहुत ज़्यादा आदि हो चुके हैं, यानी कि सेकंड का भी आंसर हो जाएगा आपका बी ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका select the correctly spelled word. आपको बताना है कि इसमें से कौन सा वर्ड है करेक्टली स्पेल्ड। हमारे पास ऑप्शंस हैं। पहला वर्ड है चैलेंज। अब इतने भी बुरे दिन नहीं आए आपके या मेरे कि इतने टुच्चे टुच्चे वर्ड हमें दिए जाएँ। यस, चैलेंज की स्पेलिंग में देखिए आखिर में ई नहीं है, CHALLANGE, यहाँ पे आपको उसने ए दे दिया, CHALLENG होना चाहिए था, जो कि है सिर्फ और सिर्फ डी, यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी। यस, शोर थोड़ा ज़्यादा आ रहा है मुझे ऐसा लग रहा है, लेकिन आज सिर्फ एडजस्ट कर लीजिएगा बस आज। यस, ये समस्या आपको आगे नहीं आएंगी क्योंकि मौसम ठंडा हो गया तो कल वीडियो अंदर ही बैठ के बन जाएंगी, आज नहीं बन पा रही है वीडियो बस। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्या कह रहा है? कह रहा है कि आपको बनाना का correct passive form, active form. Sentence पहले से ही पैसिव है। Let the bell be rung, sentence पहले से ही पैसिव है, आपको बनाना है इसका एक्टिव। एक्टिव बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म, ध्यान रखना रंग की फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए रिंग। कितनों में है ये ध्यान दीजिएगा, कम से कम फर्स्ट में नहीं है, फर्स्ट वाला रेस से बाहर, सेकंड में है इसमें शामिल, थर्ड में नहीं है रेस से बाहर, और फोर्थ में फिर से लेट है और ING है, ये भी रेस से बाहर। इसका आंसर हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ बी। आपको याद होगा अभी कुछ ही दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, एक नहीं दो वीडियो है हमारी, वन वीडियो वन रूल के नाम से। यस, वन वीडियो वन rule, ये मैंने वीडियो अपलोड की थी दो, जिसमें मैंने एक्टिव पैसिव के दो रूल लगातार बताए 2 दिन तक। ये दोनों वीडियो आपकी इंपेरेटिव सेंटेंस पर ही आधारित हैं। आपके लिए ये दोनों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इन दोनों को देखेगा आपको ये वाला स्ट्रक्चर बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। One video one rule.
क्लास नंबर 7 और 8 है यहाँ पे। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट सेंटेंस क्या कह रहा है, कह रहा है कि something which is fit to be eaten, ऐसी चीज़ जो कि खाने के लायक हो उसे बोलते हैं ईडेबल। क्या बोलते हैं? ईडेबल, खाने लायक। यस, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ईडेबल, खाने लायक। और बाकी जो ऑप्शन है वो ऑप्शन यहाँ फिट नहीं बैठेंगे किसी भी तरह से, तो इसका आंसर हो जाएगा सिर्फ आपका सी। नेक्स्ट देखिए, बायोलॉजिस्ट, बायोलॉजिस्ट प्लूरल है, प्लूरल वर्ब लगाई बिलीव, तो ये तो आपका है ठीक। वैसे भी हमें अंडरलाइन पार्ट देखना है। Biologist believe that increased human activity means an accelerated rate of change of habit for the creatures for the world. आपको बताना है कि यहाँ पे किस पार्ट में है एरर। अगर हम लोग गौर करें तो यहाँ सेंटेंस में हमें दिया गया है biologist believe that increased human activity, human activity, ना कि उसने कहा एक्टिविटीज़। यस, ये आपका प्लूरल है, ये आपका सिंगुलर है। यस, सिंगुलर है तो उसने सिंगुलर वर्ब लगाई मीन्स, यस, जो कि ठीक है। अब जरा और देखिए यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो सकती है सेंटेंस के अंदर। An accelerated rate of change, an आपका आर्टिकल है और उसके बाद उसने लगाया आपका एडजेक्टिव एक्सीलरेटेड। यस, सो ये भी ठीक है, यानी कि इस सेंटेंस में मेरी निगाह में कोई एरर नहीं है। इस सेंटेंस का आंसर हो जाएगा आपका नो इंप्रूवमेंट, यानी कि पहला ही NI। चलते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पे। नेक्स्ट सेंटेंस क्या कह रहा है आपको, इस सेंटेंस का कह रहा है कि पहला क्वेश्चन है, एक मिनट, आपको बताना है, आपको सीक्वेंस में लगाना है सेंटेंस को। कह रहा है कि पहला सेंटेंस में here the picture perfect fresh quarter and heritage laden Tamil street blend into one another. The conflict of coexistence is evident in many metropolitan city. The old and new like two different world surviving side by side yet never crossing that chasm. There is a place though Pondicherry where contrast are celebrated like nowhere else. आपको बताना है कि सेंटेंस का सीक्वेंस क्या होगा। अगर मैं गौर करूँ सेंटेंस के सीक्वेंस से तो हमें दिया हुआ है उसने पहले बी बी डी सी, या तो इसका आंसर बी से शुरुआत होगा या डी से या सी से, यानी कि ए से समथिंग शुरू नहीं होगा। हम लोग पहले बी को ही देखते हैं। The conflict of coexistence is evident in many metropolitan city. The old and new like two different world surviving side by side yet never crossing that chasm. There is a place though Pondicherry where contrast are celebrated like nowhere else.
सेंटेंस का पहला पोर्शन आएगा आपका बी, ये ध्यान रखें आप। सेंटेंस का फर्स्ट पोर्शन हो जाएगा आपका पहला ही, और उसके बाद में आप देखिए अगला सेंटेंस बी के बाद क्या आना चाहिए, बी के बाद या तो सी आएगा या फिर बी के बाद ए। बी के बाद सी देखें अगर आप लोग तो आपको दिख रहा है कि the old and new like two different worlds surviving side by side yet never crossing that chart. Yes, correct है। <clears throat> There is a place though Pondicherry where contrast are celebrated now like nowhere else. Here the picture perfect fresh quarter and heritage laden Tamil street blend into one another. ये भी कंफर्म है कि डी के बाद ए आना चाहिए, यानी कि आपका आंसर हो जाएगा बी सी डी ए, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा second correct. Something which can not be understood, यानी कि जो समझा ही ना जा सके या जिसको समझा ना जा सके, something which can not be understood, यानी कि आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे इलिजिबल, जी नहीं। अगला है इनकम्प्रीहेंसिबल, इनएक्सप्लिकेबल, इनफालिबल, इसका आंसर हो जाएगा आपका बी इनकम्प्रीहेंसिबल। यस, एट्थ का आंसर हो जाएगा आपका बी, जिसे समझा ना जा सके, which can not be understood. अगला है आपका एक्टिव पैसिव का सेंटेंस, आपको इसका बनाना है पैसिव। देखिए करेक्ट पैसिव क्या होगा, कह रहा है कि he is clicking good pictures with new cameras, उसने लगाया is am are plus ING, आपको उसका पैसिव बनाने के लिए लगाना होगा बीइंग प्लस थर्ड फॉर्म, और is M R तो रहेगा ही रहेगा। सो कितनों में है, पहले में वर आ गया इसलिए रेस से बाहर, दूसरे में हैव आ गया इसलिए रेस से बाहर, थर्ड में आर आ गया, बीइंग भी है रेस में शामिल, फोर्थ में आर के साथ बीइंग नहीं है, रेस से बाहर। इसका आंसर हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ सी, यानी कि नाइन्थ का आंसर हो जाएगा करेक्ट आपका बिल्कुल सी आंसर। नेक्स्ट सेंटेंस है, आपको बताना है कि किस पार्ट में है grammatically error. No sooner did he see the tiger when he ran as fast as he could. Rule है आपका नो सूनर का। नो सूनर का रूल क्या बोलता है, नो सूनर के तुरंत बाद आपके आने चाहिए हेल्पिंग वर्ब, did या हैड में से कोई भी एक। यहाँ सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यहाँ सब्जेक्ट प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। साथ में नेक्स्ट पार्ट जो कनेक्ट होता है वो कनेक्ट होगा आपका then से, जबकि उन्होंने यहाँ कनेक्ट किया है वैन से, इसलिए ये सेंटेंस आपका रेस से बाहर। Then वाला आंसर हो जाएगा आपका करेक्ट, यानी कि यहाँ पे एरर आपके then when की जगह then आना चाहिए था। वो कौन से पार्ट में है, सी पार्ट में है। थोड़ा शोर ज़्यादा ही आ रहा है बच्चों, लेकिन क्या करें, आपको एडजस्ट करना है बस, आज ही ध्यान दे दीजिएगा। यहाँ पर आपका आ जाएगा वैन। अगला आपका वर्ड पेंसिव। पेंसिव का मतलब होता है विचार मग्न होना। आप इसे ऐसा रखें कि पेन लेके जब शिव जी बैठते हैं तो विचार मग्न हो जाते हैं। पेंसिव, विचार मग्न होना। आपको बताना है सिनोनिम्स, क्या इसका करेक्ट सिनोनिम्स हो सकता है। पहला वर्ड है आपका स्पॉन्सियस, नेक्स्ट वर्ड है आपका स्पाइटफुल, थर्ड है आपका रिफ्लेक्टिव, और उससे अगला आपका ट्रेजिक। तो इसका आंसर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिलहाल सी, रिफ्लेक्टिव, जिसका प्रॉपर मीनिंग दे रहा है because synonyms भी है, किसी विचार में डूबा हुआ, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट आपको बताना है correct idiom, a square peg in a round hole, यानी कि आप सोच के देखिए, आ स्क्वायर पैग, पैग बोलते हैं खुंटी को, एक स्क्वायर पैग है, आपको राउंड होल में लगाना है, क्या ये लग सकता है? नहीं लग सकता। यस, तो यानी कह सकते हैं इसको बेमेल या फिर अनफिट। क्या हो जाएगा आपका ये बेमेल या फिर अनफिट। सो यहाँ पर देखिए, in a favourable situation, unhappy and regretful, a misfit in the environment, in a financial crisis, a misfit, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, बिल्कुल करेक्ट। यस, 12 का सी आंसर हो जाएगा। 13 पे चलते हैं। देखिए हाफ क्वेश्चन हो चुके हैं, हाफ रह गए हैं, बस थोड़ा सा और एडजस्ट कर लीजिए स्टूडेंट्स, क्योंकि वीडियो बनाना मेरी मजबूरी है, आपका एग्जाम क्लियर कराना है और आपका अभी देखनी मजबूरी है, आपको एग्जाम देना है। 13 सेंटेंस देखिए, कह रहा है कि विंडिक्टिव, शत्रुता या बदले की भावना से भरा हुआ, शत्रुता या बदले की भावना से भरा हुआ, उसे बोलते हैं विंडिक्टिव। पहला वर्ड है वाचफुल, सावधान, रिवेंजफुल, बिल्कुल जो इसका मीनिंग है शत्रुता और बदले की भावना से भरा हुआ, फोर्सफुल यानी कि बलपूर्वक, और हेल्पफुल सहायक। इसका आंसर हो जाएगा आपका बी ही करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आपका 14 आपका एक ईडियम है स्मेल अ रेट, यानी कि संदेह होना। क्या हो जाएगा इसका आंसर? संदेह होना। तो detected something wrong, felt very pleased, became complacent, behaved arrogantly. 14 का आंसर हो जाएगा पहला ही, डिटेक्टेड समथिंग रॉन्ग, कुछ गलत का आभास होना, डिटेक्ट करना, उसको पता लगाना, तो यानी कि संदेह होना। नेक्स्ट आपका 15 सेंटेंस आपको बताना है कि इसके किस पार्ट में है grammatical error. The match is about to begin since the captain as well as the team are on the field. देखिए सेंटेंस में कहा उसने the match is about to, ये तो ठीक है आपका बिगिन, इस पार्ट में नहीं है कोई प्रॉब्लम। फिर उसके बाद अगला पोर्शन है since the captain as well as the team, जरा गौर कीजिए सेंटेंस जब कनेक्ट हो आपका एज वेल एज से, विद से, टुगेदर विद से, अलोंग विद से, सो वर्ब जो है पिछले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी, ये ध्यान रखें आप, यहाँ पे वर्ब पिछले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगी, यानी कि यहाँ पे आर की जगह इज होना चाहिए था, यानी कि the captain as well as the team is on the field, यानी कि आपको आर के जगह यहाँ लगाना होगा इज़, यानी कि गलती हो जाएगी आपकी ए पार्ट में। किस पार्ट में हो जाएगी मिस्टेक? ए पार्ट में। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस में कह रहा है कि European cloth manufacturers therefore had to depend on a plant called woad to make dyes. European cloth manufacturers को जो है डिपेंड होना पड़ता है एक प्लांट वोर्ड के ऊपर कपड़ों पर रंग करने के लिए। However cloth dyers preferred indigo which produce a rich blue colour. इसके बावजूद भी क्लोथ मैन्युफैक्चरर्स को इंडिगो कलर पसंद आता है क्योंकि ये रिच ब्लू कलर छोड़ता है। Being a plant of the temperate zone, क्योंकि टेम्परेट जोन का ये प्लांट है इसलिए ये बहुत ईजिली अवेलेबल होता है यूरोप में। Indian indigo was very expensive and only small quantity reach the European market. Indian का जो इंडिगो कलर है वो बहुत ही एक्सपेंसिव है और बहुत कम मात्रा में पहुंच पाता है आपका यूरोप के मार्केट में। पहला सेंटेंस आपका डी ही होगा, इसलिए यूरोपियंस वालों को जो है यूज़ करना पड़ता है European cloth manufacture therefore had to, therefore इसलिए उनको डिपेंड होना पड़ता है किस पे, वार्ड प्लांट पे, यानी कि इसके बाद आपका आ जाएगा ए, डी के बाद ए आपका सिर्फ एक में ही आ रहा है, वो है डी ऑप्शन, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपका डी करेक्ट। अगला वर्ड है आपका एफिनिटी, AFINITY, किसी के प्रति स्नेह या नज़दीकी दिखाना। आपको बताना इसका एंटोनियम्स, एवर्जन घृणा, अट्रैक्शन लगाव, एम्पाथी यानी कि किसी के प्रति बिल्कुल भावहीन हो जाना, और प्रेफरेंस किसी को प्रेफरेंस देना। तो इसका आंसर हो जाएगा एवर्जन, यानी कि घृणात्मक रवैया किसी के प्रति अपनाना। यस, तो इसका आंसर हो जाएगा ये। चलते हैं नेक्स्ट पे, सेंटेंस नंबर है 18। आपको बताना है कि ब्रैकेट पार्ट में क्या प्रॉब्लम है। A reason why where are so much misconnections of dyslexia could be the sheer invisibility of the disorder. The reason why, देखिए ये कंजक्शन है आपकी, the reason why या फिर the reason, yes the reason why या the reason as a conjunction काम करते हैं, कंजक्शन पार्ट है। वेयर are, जब ये कंजक्शन पार्ट है आपका पहले से डब्ल्यू फैमिली के साथ में, अब आप दूसरी डब्ल्यू फैमिली का इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपको यहाँ पे वेयर की जगह सबसे पहले तो लगाना होगा there. Yes, क्या लगाना होगा आपको यहाँ पे? देयर। ये ध्यान रखें आप, देयर आपका कितनों में है? पहले में है, दूसरे में है और तीसरे में भी है, तीनों में है। ये चलो अच्छी बात है। यस, अब देखते हैं कि कौन से वाला सही है। There are so much misconceptions of the disorder. There are so many misconceptions about dyslexia. उसके बाद आप कोई भी और बदलाव ज़्यादा खास नहीं करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर डायलेक्सिया को देखते हुए आप आंसर लगाएंगे सिर्फ और सिर्फ बी, क्योंकि थर्ड में अराउंड लगा दिया और ए में अगेंस्ट लगा दिया जो कि रॉन्ग है। इसका आंसर हो जाएगा आपका सिर्फ और सिर्फ बी, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्या कह रहा है आपका? नेक्स्ट है आपका क्लोज टेस्ट। क्लोज टेस्ट है आपका यहाँ पे थोड़ा सा हिस्सा और थोड़ा सा हिस्सा पीछे दिया गया इसका। क्या कह रहा है कि telling someone something that you admire about them can be called a random act dash kindness. आपको दिख रहा होगा साइड से यहाँ बुक खराब हो रही है, यही हालात है बुक के सारे के, जो मैं उसका पिक्चर नहीं ले पाया। 19 में देखते हैं ऑप्शन हमारे पास क्या क्या हैं, विद, ऑफ, फ्रॉम या इन। विद, ऑफ, फ्रॉम या इन। सवाल एक बार फिर से देख लेते हैं। ये आपका सवाल, telling someone something that you admire about them can be called a random act of kindness, यानी कि ये एक एक्ट था काइंडनेस का। कैसा एक्ट था ये? दयालुता से भरा हुआ कार्य, यानी कि पहले में आ जाएगा आपका of kindness. It takes almost no dash, no venture, no work, no effort. यहाँ पर आ जाएगा आपका नो एफर्ट, यानी कि इसमें कोई भी आपका एफर्ट नहीं लगता है, यानी कि मेहनत जिसको बोल सकते हैं आप, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, बिल्कुल correct, no effort. Yet it pays enormous dividends. Many people dash their entire lives wishing that, many people dash their entire lives spent, had spent, have been spending या फिर spent. Many people dash spent, यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ लगा सकते हैं सेंटेंस में had spent. Many people had spent their entire life wishing that others would, others would. अब वुड आ गया है तो आपको इसके साथ लगानी होगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को देखते हुए <clears throat> यहाँ पे देखते हैं क्या आ सकता है आपका आंसर। पहला ऑप्शन हमारे पास में कन्फेस, एक्नॉलेज, कंसेड और एडमिट। कन्फेस मतलब स्वीकार करना, एक्नॉलेज का मतलब होता है प्रारंभिक, यानी किसी को आपका प्रारूप तैयार करना। नेक्स्ट है आपका 22 का ऑप्शन कंसीड और एडमिट। आपको जो प्रॉपर ऑप्शन है वो लगेगा आपका एक्नॉलेजमेंट, एक्नॉलेज not acknowledgement, वो नाउन हो जाएगा। एक्नॉलेज दैम क्या हो जाएगा? Acknowledge them. 22 का प्रॉपर आंसर हो जाएगा आपका एक्नॉलेज दैम, यानी कि प्रशंसा करना, किसी का स्वीकार करना या फिर बताना। Exceptions, expectations are more from family and friends dash यहाँ 23rd sentence में कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल रहा है विरोधाभास। कह रहा है कि expectation are more from family and friends, so expectation है ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड्स की तरफ से। Dash even compliments from strangers feel good if they are genuine, यानी कि कॉम्प्लीमेंट मिलते हैं जब स्ट्रेंजर की तरफ से तो अच्छा लगता है, अगर वो सच्चे हों, झूठे ना हो तो। यहाँ पे सो, हाउएवर, एंड और अनलेस, यहाँ पे आप लगाएंगे how ever. How ever काम करते हैं यहाँ पे एक तरह से बट की तरह ही। यस, सो इस सेंटेंस में लग जाएगा आपका how ever, यानी कि बट की तरह काम कर रहा है, यानी कि expectation are more from family and friends but even compliments are from strangers feel good if they are genuine, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपको बताना है कि क्या पर्सन सही होगा। People of the older generation dash over the good old school days. People जो हैं ओल्डर जनरेशन के वो डैश कराते हैं आपको पुराने दिनों की, तो रिमेंबर यानी कि याद कराना। यस, उससे अगला वर्ड है आपका रिमाइंड, का मतलब होता है याद दिलाना लेकिन किसी काम के लिए। उससे नेक्स्ट वर्ड है आपका रिट्रिब्यूट, यानी कि बदले में देना किसी को। उससे नेक्स्ट है आपका रेमिनिसेंस, यानी कि पुरानी बातों को याद दिलाना। यहाँ पे ज़्यादा आंसर होगा कि आप इसका आंसर ये लगाएं, पुरानी बातों को याद दिलाना। यस, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी करेक्ट। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपको 25, आपको सिर्फ और सिर्फ बताना है करेक्टली स्पेल्ड वर्ड इनमें से कौन सा है। पहला वर्ड है आपका कॉन्शियस, CONCENTIOUS, बिल्कुल करेक्ट है। अगला है कॉन्सेंशियस, CONSCENTIOUS, यानी कि ये भी बिल्कुल सही लग रहा है। अगला है कॉन्साइंशियस, यानी कि CONSCIENTIOUS, यही आपका यहाँ पर गलत है, CONSCIENTIOUS इसकी स्पेलिंग होनी चाहिए थी, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। 25 का, यानी कि कर्तव्यनिष्ठ और ईमानदार, 25 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी। सो ये था आपका आज का सेट नंबर 26। तीन सेट बीच में छोड़ने पड़े हैं मजबूरन। किसी के पास अगर बुक हो और अच्छी बुक हो सो मुझे इसका PDF provide करा सकता है। सेट नंबर 23, 24, 25 का मैं उस सेट को सोल्व करा दूंगा, मुझे फिर कोई दिक्कत नहीं है। बस आपके पास एक बुक होनी चाहिए अच्छी सी, जिसमें ये अच्छे से कंपाइल हो रखी हो। यस, तो उम्मीद करता हूँ कि आप में से कोई भी मुझे प्रोवाइड करा देगा। और साथ ही साथ मैं माफ़ी चाहूँगा आज के शोर शराबे के लिए, because यहाँ पे अच्छी खासी बारिश होने की वजह से लाइट भाग चुकी थी, लाइट अभी भी भागी हुई है, मौसम बढ़िया था, सो मैंने सोचा बाहर बैठ के वीडियो बना लेता हूँ। यस, वीडियो रुकनी नहीं चाहिए, थोड़ा सा साउंड आपको डिस्टर्बेंस करेगा, बस आज आप उसको आपको उसे कम्पीट करना है, बस ये ध्यान रखें। ये साउंड नहीं है, ये आपके कंपटीटर है, ऐसे सोचिए आप इसको, आज साउंड ना समझें आप, ये आपका एक कंपटीटर है जिसको आपको आज बीट करना है। यस, सो फिलहाल चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में कल सुबह। Good bye.